कप्तान को बाहर निकालते ही चमग गई इस टीम की किस्मत मैदान पर मचा दिया कोहराम जिस साउथ अफरिका को उसके घर पर जहिलना आसान नहीं होता उसी टीम को कमजोर श्री लंकाई टीम ने सिर्फ दो सव पैतीस रनों पर समेट दिया विश्वा फर्नाडो, 62-4 और कसुनरजी था, 68-3 की शांदार गेंद बाजी के धंपर श्री लंका ने पहले टेस्ट मैच के पहले देन बुदवार को मेजबान साउथ अफरिका को उसकी पहली पारी में 235 रन पर वेल आउट कर दिया श्री लंका ने इसके जवाब में दिन का खेल समाप्त होने तक एक विकेट के नुकसान पर 49 रन बना लिये हैं श्री लंका अभी दक्षिन अफरीका के स्कोर से 186 रन पीछे हैं जबकि उसके नौवे केट बचे हैं स्टंप्स के समय कप्तान दिमुत करुनारत ने 28 और अपना डिर्ब्यू मैच खेल रहे ओशाडा फर्नाडो 17 रन बना कर नाबाद लोटे इससे पहले श्री लंका ने साउथ अफरीका को किंग समीड मैदान पर टॉस जीत पहले बल्ले बाजी करन्योता दिया साउथ अफरीकी टीम ने 13 के स्कोर पर ही अपने 6 विकेट घवा दिये लेकिन पुिंटन डिकॉक ने 80 रन की पारी खेल कर टीम को सम्मान जनक स्कोर तक पहुँचाया डिकॉक ने 4 रन्वे गेंदो पर 8 चौके और एक छक्का लगाया उनकी अलावा टेमबा बवुमा ने 47, कप्तान फॉप डू प्लेसिस ने 35, केशव महराज ने 29 और डेल स्टेन ने 15 रन का योगदान दिया आपको बता दे श्री लंकाई टीम ने इस दोरे के लिए अपने कप्तान दिनेश चांडी मल को ही टीम से बाहर कर दिया उनकी जगें दिमुच करुनारत ने कप्तानी कर रहे हैं